नमस्कार, मैं वैशाली। आज मैं बना रही हूँ फ्रेश हरी तुअर के दानों का पुलाव। ये पुलाव खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और आप देख सकते हो कितना बढ़िया खिला खिला पुलाव बना हुआ है और ये पुलाव मैंने कुकर में बनाया है और आप देख सकते हो ये तुअर के दाने कितने अच्छे दिखाई दे रहे हैं। जैसे मटर का पुलाव हम बनाते हैं वैसे ही इस तरह से बनाया है मैंने ये तुअर के दानों का पुलाव। अगर आपने कभी नहीं खाया तो इसे ज़रूर ट्राई करिए, अगर आपके पास मार्केट में मिलता है तो ये बहुत टेस्टी लगता है। मैंने इस हरी तुअर के दानों का पुलाव बनाया और भी चीज़ें बनती है इसकी। और अगर आपके वहाँ पे मिलता है ये, आप इसका पुलाव बनाते हो या और कौन सी रेसिपी बनाते हो ज़रूर बताइएगा कमेंट में। और ये देखिए तुअर की दाल और ये सूखी हुई दाल देखिए कितनी पीली दिखती है और हरी वाली ये फ्रेश कितनी अच्छी हरी दिख रही है। बहुत अच्छे फ्रेश दाने लगते हैं, जैसे मटर के दाने हम खाते हैं कच्चे, बिल्कुल ऐसे हम इसे कच्चे भी खा सकते हैं और रेसिपियाँ भी बनती है इसकी, सब्जी भी बनती है। तो मैंने इसका पुलाव बनाया है। अगर आपके वहाँ पे इसके फ्रेश दाने मिलते हैं तो आप पुलाव की रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हरी फ्रेश तुअर के दानों का पुलाव बनाना। तो यहाँ पर मैंने कुकर रख दिया है, गैस ऑन कर दिया है। तो अब मैं इसमें डालूंगी दो बड़ा चम्मच तेल। और ये देखिए तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है और गैस की आंच मैंने मीडियम रखी हुई है। तो अब मैं इसमें डालूंगी एक दालचीनी का टुकड़ा, लगभग एक इंच का है, और एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची। इलायचियों को तो मैंने हल्का सा क्रश कर दिया है और लगभग तीन से चार मैं इसमें लौंग डाल रही हूँ। और अब मैं इसमें दो तेज पत्ता डाल दूंगी, जिसे हम बे लीफ भी बोलते हैं इंग्लिश में, और एक चम्मच जीरा डाल दूंगी। और सभी सूखे खड़े मसालों को हल्का सा भून लेंगे बिल्कुल धीमी आंच पर। और अब मैं इसमें लगभग एक कप प्याज लिया हुआ मैंने इसे बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ है, डाल दूंगी और इसे लगातार चलाते हुए जब तक इसमें हल्का गोल्डन सा कलर ना आ जाए तब तक भून लूँगी मीडियम आंच पर। तो ये देखिए आप देख सकते हो प्याज हल्का सा भून चुका है। पूरी तरह से हमें प्याज को नहीं भूनना है क्योंकि मैं अब मैं इसमें साथ में डाल रही हूँ फ्रेश कूटा हुआ अदरक और लहसुन का पेस्ट। मतलब पूरी तरह पेस्ट नहीं, अगर आपके पास पेस्ट है तो आप पेस्ट भी डाल सकते हो, लेकिन अगर इस तरह से दरदरा सा कूट के डालें तो उसका फ्लेवर और भी अच्छा आता है। तो मैंने लगभग आधा इंच का टुकड़ा अदरक का लिया हुआ और लगभग दस से बारह कलियाँ लहसुन की साथ में कूटी हुई है। तो अब मैं ये डाल दूँगी, दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे भी भून लेंगे बढ़िया। तो ये देखिए प्याज और लहसुन और अदरक जो मैंने डाला था अच्छी तरह से भुन चुका है, लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें डालूंगी दो बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और इसे भी साथ में मिक्स करके जब तक गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए तब तक भून लूँगी। तो ये देखिए धनिया पाउडर कितनी अच्छी तरह से भुन चुका है, बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मिर्च पाउडर। मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हो। अब सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हल्का सा भून लेंगे। और अब मैं इसमें डालूंगी टमाटर। मैंने लगभग तीन टमाटर लिए हुए हैं, इसे बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ है, चाहे तो आप पेस्ट भी डाल सकते हो। और साथ ही अब मैं इसमें नमक डाल दूंगी और ढक करके जब तक टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए पका लेंगे। ये देखिए पुलाव बनाने के लिए मैंने एक कप बासमती राइस को अच्छी तरह से दो से तीन बार वॉश कर लिया था। उसके बाद मैंने इसे पानी में भिगो के रखा है। तो आप देख सकते हैं भिगो के रखने से चावल अच्छी तरह से फूल भी जाते हैं और बहुत ही अच्छा पुलाव भी बनता है। और ये क्या होता है कि हम जब भिगो के रखते हैं तो उसकी कुकिंग प्रोसेस चालू हो जाती है, चावल के भीगते हैं, बढ़िया पुलाव बनता है। अब मैं इस चावल को एक स्ट्रेनर में छन्नी में डाल दूंगी ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है नीचे निकल जाए। और अब हम इसका पुलाव बनाएंगे। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं, टमाटर अच्छी तरह से गल चुके हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लूँगी और अब मैं इसमें डालूंगी फ्रेश तुअर के दाने और साथ ही जो हमने छन्नी में चावल रखा हुआ था वो भी हम डाल देंगे और साथ ही सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब चावल और तुअर के दानों को मसाले के साथ मिक्स करने के बाद में लगभग तीन से चार मिनट में भून लूँगी और बिल्कुल हल्के हाथों से भूनना है, बहुत ज़्यादा तेज़ चम्मच नहीं चलाना है। तो ये देखिए चावल अच्छी तरह से भुन चुके हैं, आप देख सकते हो बढ़िया खिले खिले चावल दिख रहे हैं। और आप देख सकते हो मसाला कितना बढ़िया कोट हुआ है चावलों के ऊपर, मसालों का कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और साथ ही अब मैं इसमें डालूंगी पानी। और पानी मैंने गरम कर लिया है, इससे क्या होता है कुकिंग प्रोसेस जल्दी हो जाती है। तो मैंने एक कप चावल लिया था तो मैंने यहाँ पर दो कप पानी गरम कर लिया है, तो पानी डाल दूंगी और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करूंगी। और अब मैं इसमें एक चम्मच देसी घी डाल रही हूँ। घी डालने से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है पुलाव में। और कभी-कभी क्या होता है कि हम कुकर में पुलाव बनाते हैं, कोई दाल बनाते हैं तो ऊपर जो फ़ैन आने लगता है, झाग आता है कभी, तो ऊपर से भी कुकर ख़राब हो जाता है, पानी आने लगता है। इससे क्या होता है कि वो भी प्रोसेस नहीं होती है और बढ़िया पुलाव हमारा तैयार होता है। तो ये देखिए गर्म पानी डालने से प्रोसेस बहुत जल्दी हो जाती है, उबाल भी बहुत जल्दी से आ जाता है। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और जैसे उबाल आ जाए उसके बाद एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद ढक्कन लगाइए और अब फुल आंच पे हम दो सीटी लगा लेंगे पुलाव को। तो ये देखिए पुलाव को मैंने दो सीटी लगा ली थी। अब पूरी तरह से स्टीम निकल चुकी है कुकर की। तो अब हम ढक्कन खोलते हैं कुकर का। तो ये देखिए कितना बढ़िया पुलाव बना है, बहुत ही अच्छा कलर भी आया है पुलाव का और बढ़िया खिला खिला दिख रहा है। मैं आपको दिखाती हूँ चम्मच से इसे। तो ये देखिए गर्मा गर्म हरी फ्रेश तुअर के दानों का पुलाव बनके तैयार है खाने के लिए। आप देख सकते हो कितना बढ़िया दिख रहा है। अभी इसको देख के खाने का मन हो रहा है। तो अब मैं इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए गर्मा गर्म पुलाव खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इसके साथ में दही ले सकते हो या रायता ले सकते हो, बहुत ही बढ़िया लगता है ये। तो मैं आशा करती हूँ कि अगर आपको मेरा हरी फ्रेश तुअर के दानों का ये पुलाव पसंद आया होगा तो जब भी ये रेसिपी ट्राई करो तो बताना ना भूलें कि आपको ये पुलाव कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद।